नमस्कार भाइयों, जय गौ माता, जय गोपाल। मैं Bharat Rajpurohit dairy agri consultant आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बातचीत करेंगे राठी नस्ल के बारे में, जो Bikaner Ganganagar के क्षेत्र के अंदर किसानों का साथी बन के दूध उत्पादन में बहुत अच्छी क्षमता तक है और रोज़गार का भी पूरे पूरे गांवों के लिए पूरा साधन बना हुआ है। आज Bikaner सुप्रसिद्ध है मिठाई में, रसगुल्लों में, तो उसका सबसे बड़ा श्रेय या कारण है तो राठी गाय ही है। इस तरह के युवा, कई लोग जो बाहर नौकरियां करते थे वो भी अपनी नौकरियां छोड़कर आज राठी गाय के संवर्धन के कार्य पर क्षेत्र में लगे हैं और दूध से अपना आय का स्रोत बना रहे हैं। दोस्तों, मैं हमेशा कहता हूं कि स्थानीय नस्लों पे कार्य करना चाहिए। आप देख सकते हैं जो राठी गाय आप सामने देख रहे हैं, इनकी क्षमता सात आठ लीटर से दस लीटर तक समय तक की क्षमता की ये गाय है। दूध में बहुत अच्छी होती है और बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ में होती है, बहुत कम खा के भी अच्छा दूध देती है। अभी सर्दी का मौसम है, ज़ीरो डिग्री तक टेम्परेचर जाता है, उससे कम भी जाता होगा रातों में, खुले क्षेत्र में, गाँवों में, वहाँ पर भी सर्वाइव करके दूध देने वाली नस्ल है ये। तो ऐसी नस्ल के कारण आज यहाँ पे बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहाँ एक एक गांव के अंदर दस दस हज़ार गाय है, जो एक बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि आजकल अगर पूछा जाता है बाहर के गांवों में कितनी गाय है गांव में, कि बीस गाय, चालीस गाय, सौ गाय, दो सौ गाय, तो इन नस्लों को बचाने के लिए यहाँ के स्थानीय लोगों का जो कार्य हुआ है वो बहुत ही सुंदर है और अकल्पनीय है। दोस्तों, इसके क्या कारण है और इससे क्या फ़ायदा हो रहा है और इससे आगे वाले समय में और क्या उत्तरोत्तर प्रगति होगी, उसके बारे में हम अभी चर्चा करते हैं। दोस्तों, एच एफ और जर्सी जैसी गाय जब श्वेत क्रांति के नाम पर हमारे देश में आई थी, उस समय दूध को मात्रा को बढ़ाने के लिए सभी तरह के सारे प्रयोग किए गए। उन प्रयोगों के कारण, प्रकृति के खिलाफ जाने के कारण उन नस्लों से जो दूध उत्पादन मिला है वो बहुत ही ख़राब है, जिसके कारण बीमारियां आज घर घर में पहुंच गई है। हर घर में आप देख लो, एक या दो व्यक्ति डायबिटीज़, बीपी, अवसाद, इस तरह की बीमारियों से ग्रसित रहते हैं। दूसरा, जब से हमने अपने घरों से गाय को दूर किया है, तब से घरों में एक प्रेम भाव और वो सारी चीज़ें भी कम हो गई है। उस प्रेम को बढ़ाने का कारण सिर्फ गाय ही थी जो घर वालों को जोड़ के रखती थी। दोस्तों, इस क्षेत्र के अंदर जब Bikaner से आप शुरू होते हैं, अभी तो बहुत ठंड का मौसम है यहाँ पे, जब आप Bikaner से शुरू होते हैं तो Ganganagar तक आपको राठी गाय का क्षेत्र है और बहुत सारे गाँवों में दूध का कलेक्शन आप देखेंगे तो 20-20 30-30 हज़ार लीटर तक जाता है। आज एक लूणकरणसर तहसील की ही बात करूँ, जो दूध कलेक्शन या दूध उत्पादन की बात करें तो ढाई लाख लीटर एक तहसील का दूध का कलेक्शन है। जबकि कई ऐसे शहर है जहाँ पे अमूल और सरस जैसी डेयरियाँ भी महीने का पचास हज़ार लीटर, लाख लीटर बड़े बड़े शहरों में बड़ी मुश्किल से कर पाती है। और ये एक तहसील की बात है। आज इतने सारे मिठाई वाले और इतने सारे जो मावा, मिल्क केक, रसगुल्ले, इस तरह की चीज़ें जो बन रही है और सुप्रसिद्ध है बीकानेर उसके लिए उसके लिए सबसे बड़ा कारण भी राठी गाय का दूध है दोस्तों। किसान के घर पर कम खा के भी समय का चार पाँच लीटर दूध देने की क्षमता रखने वाली ये गाय है। हम सभी को ऐसी नस्लों के संवर्धन संरक्षण के और अधिक कार्य होना चाहिए। उर्मुल जैसी डेयरियों ने यहाँ पे बहुत अच्छा कार्य किया है और उन्होंने इस नस्ल के संरक्षण संवर्धन के लिए 1980 और 90 के दशक से ही काम शुरू कर दिया था। तो उसके रिजल्ट आज दिखते हैं गाँव में दोस्तों। नंदी की एक अपनी बहुत बड़ी महत्वता है। राठी में भी अभी अच्छे नंदी तैयार करने के लिए कार्य प्रारंभ किए जा चुके हैं। काफ़ी काफ़ी सारे भाई इसके लिए कार्य कर रहे हैं, उनको साधुवाद है। और ऐसे सभी भाइयों की कहानियाँ, विचार आप तक अब जल्द ही एक सीरीज़ के रूप में सारी नस्लों में पूरे देश भर के आप सभी भाइयों तक पहुंचाता रहूँगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें सभी भाइयों तक, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो हम जानकारी पहुंचाना चाहते हैं वो आप सभी भाइयों तक पहुँच सके। और दोस्तों, जो विशेष बात आप सभी से चर्चा करना चाहता हूँ तो स्थानीय नस्ल वाली बात है, क्योंकि दूध की क्षमता को और जो वीडियो देख के काफ़ी सारे भाइयों को ये लगता है कि भी इतनी सारा दूध देने वाली गाय है तो उसके लिए आकर्षित होकर कार्य करते हैं। पर जब तक आपके इस स्थान पर चारे की व्यवस्था, गाय के रखरखाव की व्यवस्था और सारी चीज़ें सही नहीं होगी, तब तक आप इस काम में सफलता प्राप्त नहीं कर सकते हैं। और जो दूसरी बात कहना चाहता हूँ दोस्तों, गाय को ले जाते ही आप चाहते हो कि 10-15 दिन के बाद में आपको ज़बरदस्त दूध मिलना शुरू हो जाए, तो वो संभव है नहीं। आपको उसके लिए इंतज़ार करना होगा एक साल का, क्योंकि दूसरी जगह पर जाने के बाद में उनको उस जगह के अनुकूल होने में एक समय लगता है। आप देख सकते हैं बहुत सुंदर सुंदर राठी गाय, इसमें अलग अलग कलर पैटर्न भी है दोस्तों। पहले तो सारी स्पॉटेड ही हुआ करती थी, पर जब sahiwal का इस तरह का क्रेज़ बढ़ा तो उस तरह के नंदी ला के लगभग अब सारी लाल लाल कलर में अधिक हो गई है। पर स्पॉटेड जो कलर है उसकी सुंदरता एक अलग ही होती है। और मैं तो बड़ी कई बार कहता हूँ कि स्पॉटेड का एक समय अलग आएगा। आज नागपुर में एनडीडीबी ने जो आरोली गांव के अंदर प्रोजेक्ट शुरू किया है, वहाँ पे भी उसको स्पॉटेड डेडिकेटेड अलग से किया है। आज पूरे घर का जो इस क्षेत्र के गांव है, उनके सारे घरों के लोगों का जीवन यापन निर्भर करता है, या सुबह से लेकर शाम का जो दिनचर्या निर्भर करती है वो गाय के इर्द गिर्द ही निर्भर करती है। सुबह उठो, दूध निकालो, दूध का बिलोना करो, गाय को चारा दो, गाय के लिए चारा लेके आओ, और उसका फल भी गाय देती है।
तो बहुत अच्छे दूध के उत्पादन से आज लोगों ने अपने घर बना दिए, बच्चों की शादियां कर दी और ऐसे सारे क्रियाकलाप किए ही है दोस्तों। तो जो लोग कहते हैं कि गाय से फ़ायदा नहीं है, तो उनके लिए कहना चाहता हूँ कि आप रोज़ का रोज़ चारा ला के उस तरह से व्यवस्था करके अगर आप काम करते हो तो आप इसमें सफलता कभी प्राप्त नहीं कर सकते। आप दिनचर्या देख सकते हो, वो महिला चारा लेके गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर रही है और ये छोटे बच्चे अलग से रखने की व्यवस्था है। तो मेरा कहने का यही आशय है कि आपको चारा पूरा स्टॉक करना चाहिए या चारे का उत्पादन स्वयं करना चाहिए। गाय बेचारी खाती क्या है, सिर्फ चारा ही तो खाती है। और वो चारा आप मोल लाने की कोशिश करते हो, कोई कार्य करना नहीं है, तो आपको कहाँ से फ़ायदा होगा? और उनको आधा भूखा रख के कि चारा महंगा आ गया है और फिर आप दूध की कल्पना करते हो तो दूध मिलना संभव नहीं है। ये बॉर्डर साइड के गांव है दोस्तों, और पूरे गांव में आप देख सकते हो ये पूरा जो एरिया है कितना गोबर यहाँ पे बिखरा हुआ है। तो इससे आपको कल्पना हो जाएगी कि कितनी गाय इन गांवों के अंदर है। तो आज इन लोगों के लिए आज जीवन साथी की तरह है ये राठी गाय। और मेरा कह, कहने का आप सभी भाइयों से यही है कि आप सभी को जब भी समय मिले इस क्षेत्र में आइए, इन किसानों के साथ रहिए, इस गाय को समझिए, राठी नस्ल को समझिए। दूध में भी बहुत अच्छी है, कम खा के भी ज़्यादा दूध देती है, सारी तकलीफ़ें सहन करती है। माइनस टेम्परेचर होगा दोस्तों यहाँ पे, और माइनस से लेकर जो हाई टेम्परेचर होता है पचास डिग्री तक, वहाँ तक ये सर्वाइव करती है। तो इस नस्ल की वो क्षमता है दोस्तों। आज हर गांव, हर किसान इस क्षेत्र का किसी न किसी तरह से, और कई परिवार तो संपूर्ण तरह से राठी गाय पे निर्भर है। अभी तो नहर आने पे चारा उत्पादन और सारी चीज़ें और फसल उत्पादन भी यहाँ पर हो पा रहा है। बाकी इस तरह के रास्ते थे यहाँ पे, ऐसे रास्तों से आप गाँवों तक पहुँच सकते थे। अभी तो रोड बन गई, फिर भी ऊपर मिट्टी आ जाती है। तो ऐसी कठिन परिस्थितियों में भी एक साथी की तरफ से भी ये राठी गाय थी, इसका दूध, दही, घी और थोड़ा बहुत जो बाजरी होती थी उसके जीवन यापन पूरा साल निकाल देते थे यहाँ के लोग। ये देख सकते हैं ऐसे रास्तों से जो आज रोड भी बना है पर मिट्टी आ ही जाती है, थोड़े थोड़े समय पर हटानी पड़ती है यहाँ पे। दोस्तों आप सभी का समर्थन इसी प्रकार रहे। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय गौ माता, जय गोपाल। आपका धन्यवाद।